प्रत्वी पर पायज आने वाला सबसे बड़ा जनबर करीब एक लाख साल पहले बिलुप्त हो गया तीन मेटर उचा यह जीव क्यों गायब हुआ होगा बैग्यानिकों के मुताविक इसके कारण उनके आकर और खान पान से जुड़े थे बैग्यानिकों का मानना है की जलवायू परिवर्तन से उनके पसंदीदा जंगली फलों की पैदावार पर असर पड़ा और सवाना की घास उन्हें जिन्दा रखने में काम्याब न रह सकी किंग कौंका भार एक बियसक पुरुष के मुकावले पांस दुना था अनमान है की यह आकार में तेन मेटर यानि लगवव नौ फेट उचा रहा होगा जब बेजिन्दा थे तो अर्दे उस्ल कटवन दिये दच्छडी चेन और दच्छड पूर्वी एसिया के जंगल उनकी रहाइसी इलाके थे अभी तक उनकी आदतों और खानपान के वारे में जादा जानकारी नहीं थी उनसे सम्मन्धितिक्पुल जीवासमत जो मौजूद हैं पे निचले जबडे के अफसेश और करीव एक हजार दाथ हैं पहला 1930 के दसक में होंग कोंग में मिला था उस समय उन्हें ड्रेगन के दाथ वताकर बेचा गया था जर्मनी के ट्यू विंगन यूनिवर्स्टी के रिसर्चर हैर्वे वोखिरेंस के मताविक ये प्रमाड ये कहने के लिए परियापते नहीं थे कि बेजीब दू पेरों पर चलते थे या चार पर और उनके सरीर का अनपत क्या रहा होगा उनका सबसे करीबी रिष्टेदार मौजूदव और रांग उटान को माना जाता है लेकिन वे चहरे से सुनहरे थे या गोरिला की तरह काले ये भी पता नहीं है अन्य रहस है उनका खानपान पे साका हारी थे या मासा हारी यह भी सोचनी की बात है कि इतने वड़े आकार वाले जीब के साथ आखिरे सक क्या हुआ कि भी बिलुपत हो गए और यहां से ऐसी कहानी का आधार बनता है जिनके बारे में दात बहुत कुछ कहते हैं दातों के कारवन आईसो टोप्स में अंतर का अध्यन कर बेग्या निकोनी अनुमान लगाया है कि आरम भी किंग कॉंग जंगल में ही रहता था बहसा का हारी था उन्हें तब तक समस्या नहीं हुई जब तक प्रेथवी गंभीर हिम यूग से सामना नहीं हुआ सायद यही वह समय रहा होगा जब प्रेथवी विकास और नया खानपान आजमाने की कमी इस बिसाल चीप की बलुपती का कारड बनी बैखिरेंस मानते हैं इसके बड़े आकार के कारड इससे जीवित रहने के लिए ज़ादा मात्रा में बोजन चाहिए था प्लीस टोसीन काल के दोरां ज़ादा से ज़ादा जंगल गास के मैदानों में तबदील हो गए उस समय खाने की बेहद कमी थी हाला कि इसी दोर में अनिक अपी और अफ्रीका में प्यारम भिक मानव जिनके दातों के ढाचे मिलते जुलते थे जिन्दा रहने में काम्याव रहे गास पत्तियों और जड़ों से मिलने वाला भोजन उन्हें जिन्दा रखने के लिए परियाप सावित हुआ आई होप हमारी ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और ऐसी ही रोचक जानकारी पाने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और सेयर करें वीडियो को लाज तक देखने के लिए थेंक्यू